नमस्कार दोस्तो बाई पिछली वीडियो में हमने कन्वर्जेंस इन मेजर का टूपिक कवर किया था अब हम दूइस धर्म करेंगे स्टेटमेंट देखिए if fn be a sequence of miserable functions that converges in measure to f on x क्या कया कि वही fn हमारी sequence है miserable functions की और जो कि converge कर रही है f को measure में on x then there exists a subsequence fn k of fn कि वही एक subsequence exist करेगी fn k, fn k जो converge करेगी f को almost everywhere है और x पर तो हमने क्या दिखाना है हमें given यह है fn हमारी sequence है miserable function की जो की converge है measure में f की तरफ और फिर हमने यह दिखाना fn k, जो fn की subsequence है, वो converge होगी f को almost everywhere यह दिखाना है, ठीक है ना और convergence हमारा measure में given है, तो proof देखिए let us consider the subsequence 1 by n and 1 by 2 की power n और positive real numbers हमने sequence ले लिए है 1 by n और 1 by 2 की power n positive real numbers की 1 by n tends 0 की तरफ as n tends to infinity और जो यह series लिए है 1 by 2 की power n इसका हम summation करेंगे n1 to infinity तो 1 आएगा, पाई जिख p series से आप चेक कर सकते हैं जो की finite होगा ठीक है, तो now we choose increasing sequence n k अब हम increasing sequence n की इस तरह से लेंगे positive integers की देखें, let n1 be positive integer कोई भी है, तो x belong to x f n x, यहाँ f n 1 ले लेंगे minus f of x greater than 1 और less than 1 by 2, क्यों वही क्योंकि हमारा क्या है, f n जो sequence है, वो measure में given है f की थरप तो इस तरह से m लगा सकते हैं यह definition और x पर है, तो यहाँ x आ जाएगा x belong to x, आप देख सकते हैं गर्मर्जेंस in measure की definition वहीं से है तो इसका जो measure होगा वो क्या होगा, 1 by 2 यहाँ delta से less होता है तो और यहाँ epsilon होता है देखिए such a number n1 must exist in view of f n converges f in measure for given epsilon है जो वो हमने 1 ले लिया और जो delta है वो हमने 1 by 2 ले लिया, ठीक है तो यहाँ तक समझ में आए हैं और फिर there exists a positive integer such that फिर हमने यह बता दिया कि n रख दिया और ठीक है यहाँ 1 है तो n रख दिया है तो 1 by n और यहाँ पर p power 1 by 2 के power n हो जाएगी यहाँ पर p, ठीक है तो आपको यहाँ तक समझ में आए हैं आप इसको change करते रहेंगे कैसी किस तरह से, मतलब n की value 1 रख देंगे 2, 3 इस तरह से यहाँ तक समझ में यहाँ पर change कर देंगे, n is equal to n1 और n is equal to 1 तो ठीक है, वहाँ पर f of n था, तो n की जगे हम n1 same set है जो major है उसका तो n की जगे हमने n1 कर देना है और वाई, ठीक है और n की जगे हम वहाँ 1 by n था तो n की जगे 1 और 1 by 2 की power n है तो वहाँ 1 रखेंगे, तो 1 by 2 आ जाएगा ठीक है, अब इसी तरह से हम क्या कर देंगे, n की जगे n2 और n is equal to 2 तो देखिए जहाँ पर अब की बार n1 था, तो n2 पूट कर दिया, और यहाँ पर क्या था 1 by n था तो वहाँ 1 पूट किया था, यहाँ पर यहाँ पूट कर रहे हैं, ठीक है, तो देखिए तो हमने इसी तरह से यहाँ पर n2 कर दिया, और यहाँ पर 2 और यहाँ 2 की पावर n था, तो n की जगे 2 तो ठीक है, यह हुआ, continuing like this, we get positive integer nk, such that nk greater than nk minus 1, k पोजिशन पर जाया है, तो ठीक है, यहाँ nk हो जाएगा, और यहाँ पर 1 by n था, तो यहाँ k रख देंगे, तो k, और 1 by 2 की पावर n, n की जगे हमने k replace कर दिया, k पोजिशन के लिए यह हो जाएगा, ठीक है अब हमने e के नाम दे दिया, जो हमारा e, यह है ना, e k, union ले लिए i1 k infinity तक, और x belong to x, और i, जो हमारी यह set है, सभी का, इनका union ले लिया, भई हमने union 1, k to infinity, और इसका जो नाम दे दिया, वो e की दे दिया, ठीक है, जो हमारे set थे, उनका सभी का union ले लिया, और e के नाम दे दिया, ठीक है, तो यहाँ तक दे दिया, e, अब अमारा next जो step होगा, उसमें हमने major of e को 0 दिखाना है, ठीक है, हम इसको 0 दिखाएंगे, major of e को, ठीक है, क्योंकि हमने यह set इस तरह से construct किया है, कि यहाँ पर यह note convergence है, note convergence है, तो हम, और e हमने countable intersection दिए है, तो हम e के major को दिखाएंगे, यहाँ पर convergence नहीं है, तो almost everywhere के लिए, कहीं न कहीं, यही करना होता है, तो हम इसको 0 दिखाएंगे, major of e को, देखिए, clearly ek is the decreasing sequence of miserable sets, by ek decreasing sequence है, क्योंकि देखिए, length की बात करेंगे, तो यह दूसरे में contain है, सभी set, ठीक है, तो अब देखिए, यहाँ पर आप, आपने जो यह लिया था, countable intersection ek, यह नाम दिया था, तो हम तरफ measure apply कर दीजिए, अब यह जो countable intersection है, limit k tends to infinity हो जाएगी, by first unit, आपने यह result होता है, कि intersection है, जो limit में change हो जाती है, अगर major है, तो ठीक है, तो वह यह काम कर दिया वही हमने, आप देखिए, क्या है, अब यह जो measure of ek है, इसको निकलने को सिस करेंगे, तो measure of ek लिया, और ek की value को हम put कर सकते हैं, यहाँ से जो हमने सभी set का नाम दिया था, तो measure और ek की value हमने यहाँ से put कर दिया, अब यहाँ पर देखिए, यह union का summation क्यों हो गया, summation i is equal to k to infinity, इसका क्यों summation होगा, क्योंकि measure is countably additive और sub additive, measure हमारा countably additive भी होता है, और sub additive भी होता है, ठीक है, तो अब हम इसकी value को replace कर देंगे, ठीक है, यह किस से less होगी जैसे, यहाँ के position पर तो less थी यह 1 by 2 की power k से, तो यहाँ पर less होगी 1 by 2 की power i से, तो यहाँ पर हम इसकी value को replace कर देंगे, अगले step में, ठीक है, देखिए, तो हमने यहाँ पर इसकी value को replace कर दिया, तो यह 0 की तरफ converge होगी, जब k को हम large कर देंगे, k 10 to infinity, by gp series, measure ek हमारा non negative होता है, क्योंकि हम measure ek तो उस तरफ चली रहा था, तो उसको less दिखा दिया 0 से, और non negative automatic होता है, तो measure ek हमने 0 दिखा दिया, अगर measure ek 0 है, तो e भी 0 है वही, क्योंकि हमने यह मानने था, e is equal to ek, और यहाँ i want to k to infinity है, यह इसको मानने था, तो यह इसका accountable intersection लिया था, यह 0 हुआ, तो ठीक है, तो measure of e automatic 0 है, क्योंकि हम क्या लिख सकते measure of e, और e की value को हम replace कर सकते ही, और e के हमारा 0 है, तो ठीक है न, तो यह 0 हुआ, भाई, हमारा measure of e, अमारा 0 दिखाना था, का, तो आमने दिखा दिया, अब देखिए, हमने almost every way, है दिखाना तो उसके लिए क्या करें, तो e के हम वो set मान कर चले थे, जहाँ पर हमारे series मतलब convergence नहीं थी, वहाँ पर हमने major 0 दिखा दिया, अब हम यह यह प्रूव करन एकोसिस करेंगे, कि e compliment में major exist होगा, तो इसके लिए देखिए, अगर यह x note e compliment में है, तो e में नहीं होगा, then e में नहीं है, तो e m में नहीं होगा, e m अमने इस तर से बताया है, k greater than, मतलब यह e की में नहीं होगा, क्योंकि यह countable intersection था, इसमें e में नहीं है, तो इसमें भी नहीं होगा, for some positive integer m, ठीक है, अब देखिए, यह e में नहीं है, तो e हमारा set क्या था, जो हमने constructs किया था, कि position पर e, मतलब e के लिए i के लिए किया था, और e के यह पर e की value रखती वही, जो थी, ठीक है, तो ठीक है, जी, क्योंकि हमने e में last की value, हमने kate position पर drive की थी, यही तो थी, और फिर अगर इसमें नहीं है, तो इसका compliment क्या होगा, इसके compliment में तो है, इस set का compliment यहां greater than है, तो यहां less आ जाएगा, बाग की same है, वही यह set, ठीक है, है, अगर हम 1 by k 10 to 0, अगर k को हम large करते, तो यह 1 by 0 की तरफ होगा, इस प्रकार तो हम limit k to infinity fn k x note is equal to f of x note हो जाएगा, ठीक है न, ठीक है, इसका मतलब, यह होगा, मतलब sequence हमारी conversions है, अब देखिए, अब हमने क्या किया है, कि since x note जो हमने point लिया है, वो e के compliment में चिलिया था और जो की arbitrary point था, it follows that arbitrary था, तो जो x note हमारा arbitrary था, तो fn k x is equal to f of x, 4 x belong to e compliment में से, सभी x कहां से होंगे, e compliment में से, तो हमने यह दिखा दिया, fn k, f की तरफ converge होगी, almost everywhere, देखिए, एक बार revise करिए, क्या किया था, कि हमने यहाँ पर जो यह definition थे, कि भई, fn अमारी converges है, f की तरफ in major, तो हमने उसी definition का use किया, और n के जो हमने increasing sequence ली है, positive integer की, तो इस तरह से, ठीक है, तो हमने यह बता दिया, कि epsilon 1 है, यहाँ delta होता तो delta, 1 by 2 है, यह हमने उसकी definition यूज की, और फिर n1 की जगे n, और यहाँ पर भी n, और यहाँ पर भी n, ह हम इसको change करते रहे, तो देखिए, यहाँ पर हमने बताया, किस तरह से change किया, फिर हमने, यह सारे set थे, EK हमारे decreasing थी, तो इसको EK को हमने क्या नाम दिया था, इन सभी set का union लेकर EK नाम दिया था, और EK को क्या था, countable intersection EK का, अब हमने इसको 0 दिखाना था, measure of EK को, क्यों दिख मतलब, इस set का measure 0 दिखा दे, तो हमारा यह set है, जहाँ पर यह Convergent नहीं है, Convergent नहीं है, तो वहाँ पर measure 0 दिखा देंगे, और यह दिखा देंगे, जो हमारा Convergent है, EK कोंप्लिमेंट में exist है, तो यह almost everywhere होगा, ठीक है ना, हमने दिखाना था, तो हमने यह बता दिया, EK decreasing sequence थ दिया था, ठीक है, तो इसकी value को replace किया, तो वो 0 हो गया था, और non negative to EK 0, तो measure of E को हमने 0 दिखा दिया, अब हमने measure of E को 0 दिखा दिया, क्योंकि यह हमारा set वहाँ, यह set था, जहाँ पर यह Convergent नहीं था, तो वहाँ पर हमने measure 0 दिखा दिया है, अब हम यह दिखाएंगे, कि convergence को E के complement में exist होगा, ठीक है, फिर हमने measure of E को 0 दिखा दिया, जो कि वो set था, जहाँ पर वो Convergent नहीं था, उसके लिए हमने देखिए, X note जो Fn के, अगर हमने E complement में दिखाना है, almost everywhere है, कि हम Fn के को दिखा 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 दिखेंगे, कि converge होगी F की तरप E complement में, तो X note E complement से क E में नहीं होगा, E में नहीं है, तो E M में नहीं होगा, E M किस type का था, इस type का था, मतलब E के जैसा, क्योंकि K greater than M है, तो वही है यह, तो इस type का था, हमने पिछे value बताई थी, यह की, वही, K position पर, ठीक है, तो फिर अगर इस में नहीं है, E में नहीं है, तो E complement में, कॉम्प relation आजाएगा, limit K to infinity, तो यह आजाएगा, ठीक है ना, यह आने के बाद, यह हमारा arbitrary था, complement में से, ही, complement में से, तो हम यह कह देंगे, कि यह arbitrary था, तो यह सभी point के लिए, Conver, जोगी, series Fx की तरफ, तो Fn के F को almost everywhere, Conver.